हेलो फ्रेंड, आज की इस वीडियो में हम कपड़े के इन छोटे छोटे पीसेस में से कुछ ऐसा तैयार करेंगे जिसे हम बहुत आसानी से मार्केट में सेल कर सकते हैं अर्न करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए, मैंने यहाँ पर टू पीसेस लिया हुआ है जिनका मेज़रमेंट है फाइव बाई फाइव इंचेस। आप इससे भी छोटा रख सकते हो। तो इस पीस को फाइव बाई फाइव की स्क्वायर पीस है जिसको हम इस तरह से एक बार फोल्ड करेंगे, दोबारा से और एक बार इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे। आप और एक बार इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और नीचे से इस तरीके से कटिंग कर लेंगे ताकि यहाँ पर हमें एक राउंड पीस मिल जाए। तो ये देख सकते हो, इस तरीके से कटिंग के बाद हमें इस तरीके की राउंड पीसेस मिलेगा। तो दोनों पीसेस को कर लेने के बाद अब इनको हम बीच में से टू पीसेस कर लेंगे। इस सर्कल पीस को हम हाफ सर्कल में इस तरीके से काट कर लेंगे और फिर इसे अलग करने के बाद ये जो बीडेड लेस है इसको मैं इस तरीके से रखूँगी। जो बीड वाला पार्ट है इसको अंदर की तरफ रखेंगे और यहाँ पर एक स्टिच लगा देंगे। तो इस तरीके से लेस को जॉइन कर लेने के बाद इसका जो दूसरा पीस है, पार्ट है, इसको हम इसके ऊपर रखेंगे और सेम टू सेम हम इसको भी जॉइंट कर लेंगे। तो इस तरीके से जॉइंट कर लेने के बाद इस पार्ट को हम ऐसे सीधा करेंगे। तो देखिए जो बीट वाला लेस है वो काफ़ी अच्छे से यहाँ पर जॉइंट हो चुका है। अब हमें कुछ फालतू कपड़ा लेना है जिसे इस तरीके से छोटे छोटे पीसेस में काट करने के बाद या तो फिर आप रुई का भी इस्तेमाल कर सकते हो इसकी अंदर फिल करने के लिए। तो इस तरीके से अब हम इन पीसेस को इसके इस पर फिल कर लेंगे। अब हम इस तरीके की एक डोरी लेंगे। आप नॉर्मल कपड़े की डोरी भी इस्तेमाल कर सकते हो, जिसको मैंने फोर फोल्ड करने के बाद यहाँ पर एक नोट डाल दिया है। आप इस पूरी प्रोसेस को सुई धागे की मदद से भी कर सकते हो। अगर आप मशीन नहीं है फिर भी आप पूरे इस पूरे प्रोसेस को सुई धागे की मदद से कर सकते हो। तो इसे नोट लगाने के बाद इसे हम साइड में रखेंगे। आप जो इसका खुला हुआ पार्ट है इस पार्ट को हम इस तरीके से अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और सुई धागे की मदद से इस पार्ट को हम जॉइंट कर लेंगे।
तो इस तरीके से टाका लगाने के बाद जब हम इसकी बिल्कुल मिडिल पॉइंट पे आ जाएंगे तभी हमें इस लूप को डालना है। तो इस लूप को हम इस तरीके से इसके बिल्कुल मिडिल पॉइंट पे डालेंगे। इसका जो नॉट वाला पार्ट है इसे मैं अंदर की तरफ डालूंगी और इसके ऊपर दो तीन अच्छे से टांका हम लगा देंगे। इसके बाद इसका जो दूसरा हिस्सा है इसे भी हम कंप्लीट कर लेंगे। तो इस तरह की, तो देखिए यहाँ पर मैं एक बहुत ही ब्यूटीफुल सा लटकन तैयार हुआ है। इस तरह की लटकन अगर आप मार्केट में लेने जाओ तो 120 से लेकर 200 में मिलता है। तो देखिए यहाँ पर मैंने कपड़े के कुछ जो बचे हुए पीसेस है इन्हीं से तैयार किया हुआ है। आजकल तो कुर्ती हो, ब्लाउज हो, साड़ी के आंचल में, यहाँ तक कि लहंगे पर भी लटकन का इस्तेमाल होता है। अगर मार्केट में ये 200 में मिलता है तो आप भी इसे बनाकर सेल कर सकते हो। यहाँ पर मैंने एक बहुत ही सिंपल सा आइडिया शेयर किया हुआ है, आपको यूट्यूब पे और भी बहुत सारी अच्छी अच्छी आइडियाज़ मिल जाएंगे। तो वीडियो अच्छे लगे हो तो प्लीज़ मेरी चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। जल्द ही मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।